हेलो एवरीवन, मैं mithun singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। केंद्रीय विद्यालय संगठन ने चार सालों के बाद फॉर्म निकाला, इसके लिए मोदी जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद और धर्मेंद्र प्रधान जो कि भारत के शिक्षा मंत्री हैं उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन ना इन्होंने केवीएस में एज रिलैक्सेशन देने का प्रावधान किया जो भी एडवर्टीजमेंट सामने आई, और ना ही सीटेट अपीयरिंग वाले को अप्लाई करने का मौका दिया। पिछले सीटेट 2018 में, एक्चुअली केवीएस जब 2018 में हुआ था तो उस समय सीटेट अपीयरिंग वाले को भी मौका दिया गया था, लेकिन इस बार ऐसा कोई भी प्रावधान या कोई भी इन्होंने रूल वगैरह नहीं लिख रखा है नोटिफिकेशन में। साथ में कोविड दो साल में सब कुछ बंद था, इसलिए एज रिलैक्सेशन की भी बात हो रही थी, लेकिन हमारे धर्मेंद्र प्रधान के कान में चूं तक नहीं रहेंगी। साथ में मोदी जी ने भी इस पर कुछ नहीं किया। अब आप बोलोगे कि, कि बार-बार बीजेपी के ऊपर ही हमला क्यों किया जा रहा है? सरकार जिसकी होगी सरकार से ही सवाल पूछा जाता है। तो ये बातें हुई है। फिलहाल इन सारी चीज़ों को मैंने इसलिए रिकैप कराया, वोट देते समय आप लोग इन चीज़ों को याद रखना। फिलहाल मैं आपको बता दूं, केवीएस को आरटीआई के द्वारा जो है जानकारी मांगी गई थी कि आप क्या कर रहे हो, सीटेट अपीयरिंग वाले को मौका दोगे या नहीं दोगे। साथ में ये जो एज रिलैक्सेशन का मसला है इसे सॉल्व करना का आपका कोई जो है इंटेंशन, I mean इरादा है या नहीं है। तो केवीएस ने क्लियर कर दिया है आरटीआई के रिप्लाई में। मेरे पास यहाँ से आरटीआई का रिप्लाई है, आप भी देख सकते हो। आगे बढ़ें उससे पहले बता दूं, जो केवीएस की तैयारी कर रहे हैं, जो एलिजिबल हैं, 99 में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप मुझसे परचेज कर सकते हो। Your mithun singh at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I mithun Singh. RTI में क्या रिप्लाई आया है वो तो पढ़ेंगे ही, लेकिन नीचे कमेंट करके आपको बताना है भारत के अभी कृषि मंत्री कौन है, वर्तमान कृषि मंत्री कौन है, नीचे कमेंट करके उनका नाम आप लोग जरूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं इस आरटीआई को। देखिए यहाँ से देख सकते हो आप, केंद्रीय विद्यालय संगठन मुख्यालय, ये जो नई दिल्ली में स्थित है, वहाँ से नोटिफिकेशन, एक्चुअली नोटिफिकेशन नहीं, आरटीआई का रिप्लाई बोलेंगे। पहला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया था, allow CTET 2022 and 23 appearing candidates in KVS 2002 recruitment as CTET July was not conducted by CBSE, यानी कि सीटेट जुलाई नहीं लिया गया है, जिस कारण से आप सीटेट 2022 और 2023 वाले को अलाउ कर दीजिए, अपीयरिंग स्टूडेंट को अप्लाई करने की बात की जा रही है। देखिए रिप्लाई में इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा candidates acquiring essential qualification on the last date of submission of application form will be eligible for the post applied for। यानी कि लास्ट डेट जो 25 या 26 दिसंबर को है, इस तारीख तक अगर आपके पास सीटेट की या फिर बीएड वगैरह जो भी रिक्वायर्ड, यहाँ पे देख लो आप, रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन की बात की जा रही है, अगर आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हो। इसका क्या निष्कर्ष निकला, आप सीटेट अपीयरिंग वाले एलिजिबल नहीं हो। चलिए बात करते हैं पार्ट टू की। Provide age relaxation as due to COVID nineteen lots of candidates are over aged, यानी कि कोविड नाइन्टीन के कारण बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो ओवर एज हो चुके हैं। Recruitment of teaching non teaching post in advertisement 15 and 16 there is no age relaxation to those candidates who are over aged can't fill the form due to not published vacancies since last 4 year, यानी कि चार साल से वैकेंसीज नहीं आई थी, इसलिए एज रिलैक्सेशन कोविड के कारण दिया जाए। इनका क्या रिप्लाई है? No age relaxation has been granted by the government of India due to COVID nineteen, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा हम नहीं करते जी, चिल, वो अभी चिल कर रहे हैं और नेटफ्लिक्स देख रहे हैं मोदी जी, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप ओवर एज हो गए हो या कुछ हो गए हो। वोट देते समय आई रिपीट, याद रखना इन चीज़ों को, कौन सी गवर्नमेंट आपके अगेंस्ट में थी। आप किसी एक्स वाई जेड पार्टी को वोट दे दो, बस बीजेपी को वोट मत करना जिन्होंने आपके साथ इतना बड़ा धोखा किया है। आप जॉब ही नहीं कर पा रहे हो because only Modi and BJP, याद रखना इस बात को। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर दें। मेरे बात से कुछ लोग अंधभक्त हर्ट भी हो सकते हैं, दुखी भी हो सकते हैं, मुझे पता है। तो नीचे कमेंट करके ना ये ऐसे जो अंधभक्त हैं उनकी धुलाई ज़रूर करना, रिप्लाई ज़रूर करना। मुझे पता है बहुत सारे जो होशियार अंधभक्त हैं वो कमेंट ज़रूर करेंगे, तो उनके कमेंट को रिप्लाई ज़रूर करना अपने दुख के साथ, एक्चुअल जो आपके साथ घटित हुआ है, ओवर एज हो गए हो आप या सीटेट अपीयरिंग वाले नहीं अप्लाई कर पाए हो उसके लिए। मुझे पता है कुछ लोग तो आते ही हैं, तो उनकी अच्छे से जो है सर्फ के साथ धुलाई ज़रूरी है। तो नीचे कमेंट करके आप लोग उनको जवाब जरूर दीजिएगा। धन्यवाद आप सभी को।